हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? और आज इस वीडियो में हम हेयर बन बनाएंगे और pearl beads की हेल्प से बनाएंगे, जो कि बहुत सुंदर होने वाला है। उसके लिए मैंने 20 एम एम के बीड्स लिए हैं और नाइलॉन का thread लिया है। 6 बीड्स लिए हैं अभी, और हम इसको नाइलॉन के thread में वन बाय वन करके इंसर्ट करना स्टार्ट करेंगे। 6 बीड्स को इंसर्ट करने के बाद हम इसमें not tie कर लेंगे और not tie करने के बाद जो एक्स्ट्रा thread होगी उसको भी हम कट नहीं करेंगे। हम जो एक्स्ट्रा thread है उसमें एक और बीड को इंसर्ट करेंगे और उसके बिल्कुल सेंटर में हम अटैच करेंगे। सेंटर में लेके आएंगे और उस thread को हम दूसरे अपोजिट साइड में जो बीट है उससे हम क्रॉस पास करते हुए निकाल देंगे, जिससे कि क्या होगा कि वो वहीं पे अटैच हो जाएगा। अब उसके बाद इसमें जो भी कॉर्नर दिख रहे हैं, एक छोटा सा फ्लावर बन गया है, लेकिन इस फ्लावर को अभी हमें और डेकोरेट करना है। अब इसमें जो छोटे-छोटे कॉर्नर दिख रहे हैं, दो बीड्स के बीच की जो जगह है उसमें भी हमें छोटे-छोटे बीड्स को इंसर्ट करना है। और मुझे ऐसा लगता है कि जब भी हम बीड्स की हेल्प से कोई भी चीज़ बनाते हैं तो उसमें बस ये ध्यान रखना होता है कि वायर को हमें कहाँ से इंसर्ट करना है और कहाँ से निकालना है, जिससे कि वायर दिखे भी ना और जो भी बीट हमें उसमें अटैच करना है वो इजीली लग भी जाए। तो बड़े वाले बीट में हम thread को इंसर्ट करेंगे, फिर छोटे बीट को इंसर्ट करेंगे और नेक्स्ट बड़े वाले बीट से हम thread को वापस निकाल देंगे। ये सेम प्रोसेस हम पूरे फ्लावर पे अटैच करेंगे और जितने भी इसके कॉर्नर हैं, दो बीट्स में जो कॉर्नर है सभी में हम छोटे-छोटे बीट्स को अटैच कर लेंगे। अब हम उसी कॉर्नर पे आ जाएंगे जो कि फर्स्ट वाला था, और छोटे बीट्स में हम thread को इंसर्ट करने के बाद 7 बीट्स को दोबारा से इंसर्ट करेंगे और एक बीट से जो अगला छोटे वाला बीट है उसमें हम thread को निकाल देंगे बाहर और एक छोटी सी चेन इसमें अटैच हो जाएगी बड़े वाले बीट से। अब इसी तरह की छोटी-छोटी चेन हमें हर एक बीट के ऊपर लगा देनी है, जिससे कि एक सुंदर सा फ्लावर रेडी हो जाएगा और ये देखने में बहुत सुंदर लगेगा। अब दोबारा से हम अपने फर्स्ट पॉइंट पे पहुंच गए हैं। अब ये जो हमने चेन अटैच की है, अभी साइड में हमने अटैच की है, अब इसके हम सेंटर में अटैच करेंगे। तो मैंने 4 बीट्स इंसर्ट किए हैं और जो सेंटर वाला बीट है उसे हम सुई को क्रॉस पास करेंगे और thread को हम अच्छे से खींच लेंगे, जिससे कि जो बीड्स की चेन है वो बीड्स के साथ आपस में अटैच हो जाए। अब हमें thread को दोबारा से बीड्स में इंसर्ट करना है और नेक्स्ट वाले जो दो बीड्स हैं उनके सेंटर में दोबारा से चेन को अटैच करना है। तो इसी सेम प्रोसेस से हम जो भी दो बीड्स के बीच में जगह है सब में छोटी-छोटी चेन को अटैच कर देंगे और इसी तरीके से हम अपने पूरे फ्लावर को रेडी कर लेंगे। और अब हमें thread को वहाँ पे लेके आना है जहाँ से कि हमने स्टार्ट किया था। तो सभी बीड्स से इंसर्ट करते हुए हम फर्स्ट पॉइंट पे पहुँच जाएंगे। अब जो एक्स्ट्रा thread है हम उसको कट कर लेंगे। अब इसमें एक छोटी सी not tie कर लेंगे जिससे कि ये खुले ना, लेकिन नायलॉन का thread है तो हम इसको थोड़ा सा बंद भी करेंगे जिससे कि ये सिक्योर हो जाएगा और खुलेगा नहीं। तो अभी हमारे फ्लावर तो रेडी हो गया है, जिसको कि जो हम बन बनाएंगे उसमें हम अटैच करेंगे। तो इसको भी हम साइड में रखते हैं। अब जो इसका मेन बेस है वो रेडी करना है। तो मैंने 4 एम एम का वायर लिया है और उसको मैंने एक साइड से आई बना लिया है। अब इस वायर में वन बाय वन करके हम बीड्स को इंसर्ट करेंगे और मैं अप्रॉक्स 28 बीड को इंसर्ट कर रही हूँ। ये मेरे हेयर बन के मेजरमेंट के अकॉर्डिंग है। अगर आप इसको कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो आप बीड्स को घटा या बढ़ा भी सकते हैं। अपने बन के मेजरमेंट के अकॉर्डिंग आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो उसके बाद जो दोनों वायर हैं उनको ट्विस्ट करके हम लॉक कर लेंगे और जो एक्स्ट्रा वायर है उसको अभी कट नहीं करेंगे। अब इस वायर में हम अप्रोक्स सेवन बीट्स को इंसर्ट करेंगे। जितने भी आपकी बन की जो चौड़ाई होगी उसके अकॉर्डिंग लेना है। तो सेवन बीट को इंसर्ट किया है और उसके बाद जो फ्लावर बनाया था उसको हमने इंसर्ट किया। उसका जो सेंटर वाला बीट है उसमें हम वायर को इंसर्ट करेंगे और दूसरी साइड से निकाल देंगे। अब अगेन हम वायर में सेवन बीट्स को इंसर्ट करेंगे और इसके बाद जो अपोजिट साइड है उसमें हम इसको रोल कर लेंगे। अब हम देखेंगे कि इसके दो पार्ट बन गए हैं। जैसे कि मैंने 28 बीट्स को इंसर्ट किया था तो 14 एक साइड है और 14 दूसरी साइड है। तो मैंने वायर को रोल कर लिया है। अभी भी वायर को हमें कट नहीं करना है। इस वायर को हम Pearl बीट्स से इंसर्ट करते हुए सेंटर में लेके आएँगे। जो हाफ सेंटर है उस तक लेके आएँगे और जब सेंटर में आ जाएँगे तो सेवन बीट्स एक साइड होंगे और सेवन बीट्स दूसरी साइड होंगे, क्योंकि हाफ में फोर्टीन बीट्स हैं। अभी हम सेवन में आ गए हैं। अब दोबारा से हम सेवन बीट्स को इंसर्ट करेंगे जो छोटे वाले Pearl हमने इंसर्ट किए थे। इंसर्ट करने के बाद जो बीच वाला फ्लावर है उससे हम अगेन thread को क्रॉस करेंगे। क्रॉस करने के बाद फिर दूसरी साइड भी हम सेवन बीट्स को इंसर्ट करेंगे और हाफ सर्कल में हम इसको दोबारा से रोल करते हुए अटैच कर लेंगे। अब हम एक्स्ट्रा वायर को कट करते हुए जो वायर है उसको ट्विस्ट करेंगे और ट्विस्ट करने के बाद किसी भी बीट में हम इसको इंसर्ट कर देंगे जिससे कि ये चुभे ना और इरिटेट ना करे। तो हमने वायर को इंसर्ट कर दिया है। अब आप देखेंगे इसके चार कॉर्नर तो बन गए हैं, लेकिन इसको जो बीच वाली जगह है वो अभी भी खाली है। हमें इसको फिल करना है। तो मैंने इस बार सुई में nylon thread को लिया है और जो सेवन बीट्स हैं, सेवन बीट्स हैं, थ्री हम एक साइड छोड़ देंगे और थ्री दूसरी साइड छोड़ देंगे। जो सेवन बीट होगा सेंटर से उसके हम लेफ्ट साइड से या राइट साइड से thread को अटैच करेंगे और दोबारा छोटे छोटे बीड्स को इंसर्ट करना शुरू करेंगे। इस बार मैं सबसे छोटे बीड्स ले रही हूँ, जिससे कि क्या होगा, छोटे और बड़े बीड्स का एक कॉम्बिनेशन बन जाएगा जो कि देखने में बहुत सुंदर लगेगा। तो मैंने सभी बीड्स को इंसर्ट कर लिया और एक चेन बना ली है। अब इस चेन को जो हमने सेंटर में फ्लावर लगाया हुआ है उसके सेंटर से किसी भी बीट में हम इसको इंसर्ट करेंगे और इसमें हम नॉट टाई कर लेंगे। उसके बाद जिस बीट से हमने thread को इंसर्ट किया है उससे वापस निकालते हुए दोबारा से हम इसमें बीड्स को इंसर्ट करेंगे और अब जिस बीट में हमने लेफ्ट या राइट साइड से जो thread को अटैच किया था उसके अपोजिट साइड में हम वायर को दोबारा से इसमें जोड़ देंगे। अब क्या होगा कि दो छोटी छोटी चेन इसमें अटैच हो गई हैं। अब इस सेम प्रोसीजर को हम चारों तरफ अप्लाई करेंगे, जो चारों कॉर्नर बचे हुए हैं उन सभी में हम इसको लगा देंगे। फिर उसके बाद जो एक्स्ट्रा thread है उसको हम कट कर लेंगे और उसमें हम अच्छे से गिठा लगा लेंगे। गिठा लगाने के बाद दोबारा से जो एक्स्ट्रा वायर है उसको कट कर लेंगे और लाइटर की हेल्प से हम इसको थोड़ा सा बर्न कर लेंगे जिससे कि सिक्योर हो जाए, क्योंकि ये नायलॉन का thread है। अब उसके बाद हमारा बेस तो ये अभी रेडी हो गया है। आप चाहें तो इसको जो जूड़ा पिन आती है उसके साथ भी लगा सकते हैं, पर मैं इसके साथ इसकी स्टिक भी बनाऊंगी। तो स्टिक बनाने के लिए पहले मैंने एक फोर एम एम की वायर ले ली है जिससे कि मैं छोटी छोटी हैंगिंग्स बनाऊंगी। तो मैंने एक साइड में आई बना ली है और आई बनाने के बाद मैंने उसमें Pearl beads को इंसर्ट किया है। तो मैंने सबसे बड़े बीट को इंसर्ट किया है, उसके बाद मैंने डिक्रीज ऑर्डर में जो छोटे छोटे size हैं सभी बीड्स को मैंने इंसर्ट कर लिया है।
इंसर्ट करने के बाद दूसरी साइड में भी मैंने आई बना ली है और इस तरीके से मैंने दो रेडी किए हैं। उसमें मैंने छोटी छोटी हैंगिंग भी लगाई है, जिसमें कि मैंने हेड पिन में छोटे बीट को इंसर्ट करते हुए प्लायर की हेल्प से फोल्ड करते हुए छोटी छोटी सी हैंगिंग बना ली है और जो हमने बड़ी हैंगिंग बनाई थी उसके बॉटम में हम इसको अटैच कर देंगे और इस तरीके से दोनों में मैंने लगा दी है। अब एक स्टिक लेंगे जो कि थोड़ी थिक है, जिससे कि इस बन को रोका जा सके और मैंने उसके एक साइड में आई बना ली है। आई बनाने के बाद दोनों हैंगिंग को उसके साथ अटैच कर देंगे और अटैच करने के बाद जो ये आई है इसको हम लॉक कर देंगे। लॉक करने के बाद एक बड़ा बीट लिया है और इंसर्ट करके थोड़ी सी gllue लगाते हुए उसको पेस्ट कर दिया है, जिससे कि जो ये आई है इसका कॉर्नर नहीं दिखेगा और देखने में अच्छा लगेगा। तो हमारी स्टिक भी रेडी हो गई है। अब इसको थोड़ा सा ट्राई करके देखते हैं। तो इसको इस तरीके से लगा सकते हैं कि जो बेस है इसका, उसमें स्टिक को इंसर्ट करके आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आप चाहें तो जो ऐसे जूड़ा पिन आती हैं, जो यू शेप वाली जूड़ा पिन होती हैं, उनकी हेल्प से भी आप इसको लगा सकते हैं। जैसे आप इसको यूज़ करना चाहें कर सकते हैं और आप इसको किसी भी ओकेजन पर वेयर कर सकते हैं, आप शादी सगाई या हल्दी सेरेमनी पर। और आप ज़रूर कमेंट करके बताना कि ये आपको कैसा लग रहा है और मेरे चैनल को Subscribe कर दें और मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। Thanks for watching guys, मिलते हैं अगली वीडियो में।